नमस्कार बंधुओं, आज हम अपने YouTube channel पे कुंभ, मकर और कुंभ राशि के जातकों के लिए कुछ उपाय बताने जा रहा हूँ, जिसको करके मकर और कुंभ राशि के जातक अपने अनुकूल और अपने राशि को मजबूत कर सकते हैं, इसमें कहीं कोई संशय नहीं है, तथा अपने अनुकूल व्यापार आदि में वृद्धि प्राप्त कर सकते हैं। बहुत सारे ऐसे लोग मुझसे कहते हैं, गुरुजी shanidev जो है बहुत क्रूर ग्रह हैं, लेकिन ऐसा कुछ नहीं है, है ना। shanidev जो है हमारे कर्मों का लेखा जोखा रखते हैं और हमारे कर्मों के द्वारा ही हमारे जीवन में एक बार आते हैं और हमारे किए हुए शुभ और अशुभ कर्मों के अनुकूल हमें फल की प्राप्ति करते हैं। जो अच्छे कर्म किए रहते हैं उनको अच्छा फल देते हैं और जिन जिनसे यदा कदा जैसे तैसे भी बुरा कर्म हुआ होता है उनके जीवन में नाना प्रकार की कठिनाइयाँ उत्पन्न होती है। तो हम आप सभी के आप सभी को विश्वास दिलाना चाहेंगे कि shanidev बहुत ही पुण्यदायी है ना, और बहुत ही ग्रहों में सबसे उत्तम ग्रह है, क्योंकि हमें हमारे कर्मों का मार्गदर्शन दिखाना बहुत ज़रूरी होता है और जो हमें मार्गदर्शन दिखाता है वो सबसे अच्छा और सबसे उत्तम होता है। इसलिए हम कह सकते हैं कि shanidev जो है सभी ग्रहों में सबसे उत्तम है। सभी ग्रहों का अपना अपना महत्व है, लेकिन उसमें shanidev का भी बड़ा अच्छा योगदान रहा, सभी के जीवन में बहुत अच्छा योगदान रहता है, इसमें कहीं कोई संशय नहीं है। और जब shanidev प्रसन्न होते हैं तो व्यक्ति के जीवन में एक नया उमंग, नई तरंगे लेके आते हैं, इसमें कहीं कोई संशय नहीं है। तो चलिए आज हम चर्चा करते हैं कि shanidev को प्रसन्न करने के लिए ऐसा कौन-कौन सा छोटा छोटा उपाय है जिसको करके हम shanidev को विशेष रूप से मजबूत और प्रसन्न कर सकते हैं। तो सर्वप्रथम बताना चाहूँगा कि कुंभ और मकर और कुंभ राशि के जो जातक हैं या जिनकी भी कुंडली में अढ़ैया साढ़े साती लगती हो या जिनकी भी कुंडली में शनि की दशा अंतर्दशा चल रही हो, उसके वजह से उन्हें अनेकों कठिनाइयों का सामना करना पड़ता हो, वो व्यक्ति अगर नित्य काली गाय को गुड़ खिलाते हैं तो उससे जो है shanidev के जो दोष हैं, कुप्रभाव हैं, उससे उन्हें छुटकारा मिलता है, इसमें कहीं कोई संशय नहीं है। दूसरा उपाय, अगर shanidev के कुप्रभाव से, कुदोष से बचना है तो आप नित्य हनुमान चालीसा का एक पाठ करें और साथ ही साथ मंगलवार और शनिवार के दिन हनुमान जी को चोला अर्पण करें। और तीसरा उपाय ये है कि शनिवार के दिन अगर आप बंदर जिमाते हैं तो ये भी प्रक्रिया आपको बहुत ज़्यादा लाभ देगा। चौथा प्रक्रिया ये है कि अगर आप मछलियों को दाना देते हैं या आटे का चोकर खिलाते हैं तो यह भी shanidev की प्रसन्नता का मुख्य कारक होता है, मुख्य कारण होता है और इसके द्वारा भी आपके जीवन में जो कठिनाइयाँ आ रही है, विघ्न बाधा आ रहा है, वह दूर होगा। पांचवा उपाय ये है कि शनि अमावस्या के दिन अगर आप सुंदरकांड का पाठ करते हैं, कराते हैं, तो यह भी आपके जीवन में आ रहे विघ्न बाधाओं को दूर करेगा। साथ ही साथ आप किसी भी शनि मंदिर में भंडारा आदि करते हैं, प्रसाद आदि वितरण कराते हैं, गरीबों को भोजन कराते हैं, वृद्ध और कुष्ठ रोगियों को भोजन कराते हैं, तो बड़े से बड़े जो है संकटों से मुक्ति मिलती है, इसमें कहीं कोई संशय नहीं है। छठा उपाय ये है कि शनिवार के दिन सतनाजा अगर आप पका के गाय को खिलाते हैं तो यह भी प्रक्रिया आपके जीवन में बहुत बड़ा योगदान दिलाएगा, इसमें कहीं कोई संशय नहीं है। सातवां उपाय ये है कि अगर आप लोहे की कटोरी में सरसों का तेल डालकर उसमें अपनी परछाई देकर पीपल के नीचे रखते हैं या फिर डकैत को दान करते हैं तो यह भी आपको बड़े से बड़े संकटों से मुक्ति दिलाएगा, इसमें कहीं कोई संशय नहीं है। आठवां उपाय यह है कि अगर आप नित्य सूर्योदय से पहले उठते हैं और शनिवार के दिन सूर्योदय से पहले स्नान आदि करके पीपल के जड़ में मीठी छाछ में काला तिल मिलाकर अगर चढ़ाते हैं तो इससे भी shanidev प्रसन्न होते हैं। और साथ ही साथ अगर सरसों का तेल का ज्योत प्रज्वलित करते हैं, शनि शिला पे तेल अर्पण करते हैं, तो इससे भी shanidev प्रसन्न होते हैं और जीवन में अनेकों प्रकार के जो है लाभ अर्पण कराते हैं। और नौवां उपाय ये है कि अगर आप शनिवार के दिन काले चने का प्रसाद गरीबों में वितरित करते हैं तो यह भी प्रक्रिया आपको अनेकों लाभ देता है, इसमें कहीं कोई संशय नहीं है। shanidev को प्रसन्न करने के लिए आप भगवान भैरव का भी उपासना कर सकते हैं। भैरव जी का उपासना भी करना विशेष फलदायी होगा, कहीं कोई इसमें कहीं कोई संशय नहीं है। साथ ही साथ आप जो है शनिवार के दिन शमी वृक्ष का पौधा किसी भी धार्मिक स्थान पे लगाते हैं तो यह भी आपको shanidev की कृपा प्रसाद प्राप्त कराता है। साथ ही साथ शमी वृक्ष का जड़ अगर आप काले धागे में बांध के अपनी भुजाओं में या गले में धारण करते हैं तो यह भी आपको shanidev के आशीर्वचन को प्राप्त कराता है, इसमें कहीं कोई संशय नहीं है। तो मैं आप सभी से रिक्वेस्ट करूंगा, प्रार्थना करें करूंगा कि आप सब अगर इन उपायों को करते हैं, ये बहुत ही सरल और रामबाण उपाय, अगर इन उपायों को अगर आप करते हैं तो कहीं ना कहीं किसी भी प्रकार का शारीरिक कष्ट भी होगा तो भी वह दूर होगा, है ना। बहुत सारे ऐसे लोग हैं जिनको अक्सर नस से संबंधित, हड्डी से संबंधित पीड़ा है, वह भी व्यक्ति अगर इस प्रक्रिया को करता है तो उसके शरीर में स्वस्थ की स्वस्थ स्वस्थ लाभ मिलेगा, शरीर का स्वस्थ लाभ मिलेगा और साथ ही साथ उसका जीवन सुखमय और उत्तम होगा, इसमें कहीं कोई संशय नहीं है। तो मैं विदा लेने से पहले पुनः आप सभी को नमस्कार करूंगा और आग्रह करूंगा कि प्लीज़ आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और कमेंट करें। और अगर किसी प्रकार का सुझाव आपको हमसे प्राप्त करना तो प्लीज़ हमारे कमेंट बॉक्स में जाके कमेंट ज़रूर करें। जय सिया राम, नमस्कार।